देखो, काफ़ी लोगों को Angel one ऐप के अंदर एक प्रॉब्लम आ रही है Amount utilise की। उनका पेमेंट यहाँ पे यूटिलाइज हो चुका है, जैसा मेरा हो रहा है, देख सकते हो। लगभग तीन लाख रुपए से ऊपर यहाँ पे मेरे यूटिलाइज हो चुके हैं एंड यहाँ पे ना मेरा पेमेंट लगभग पूरा सा यूटिलाइज हो चुका है। तो अगर आपको भी ये प्रॉब्लम आ रही है तो इसका सॉल्यूशन मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पे मैं बिल्कुल बैंक चलता हूँ। यहाँ पे जैसे देखोगे ना मेरा ट्रेडिंग बैलेंस तो लगभग यहाँ पे चौहत्तर हज़ार रुपये है और मेरा तीन लाख रुपए से ज़्यादा यहाँ पे Amount utilise हो चुका है। यूटिलाइज कैसे होता है? अगर आपका पेमेंट यहाँ पे बिल्कुल माइनस माइनस हो रहा है तो आपको ना इस पर क्लिक करना है। जैसे ही देखो क्लिक करोगे तो आपका जो पेमेंट है यहाँ पे यूटिलाइज के अंदर देखने को मिलेगा। अब मुझे काफ़ी लोगों के कमेंट आ रहे थे कि भाई ये पेमेंट है वो कैसे हम निकालें। अब सबसे पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि हमारा जो अमाउंट है वो यूटिलाइज क्यों होता है। तो देखो सबसे पहले आपका दो कारण हो सकते हैं। पहला, आप जब भी कोई स्टॉक को सेल करते हो होल्डिंग के को, तो पेमेंट यहाँ पे यूटिलाइज के अंदर आ जाता है। तो ये पेमेंट कब आपके ट्रेडिंग बैलेंस के अंदर जाएगा? तो अगर आपने आज सेल किया है ना किसी भी स्टॉक को, तो कल यानी कि दूसरे दिन है ना आपका जो ये पेमेंट यहाँ से निकल के ट्रेडिंग बैलेंस के अंदर चला जाएगा। इसके अलावा अगर आपने आज इंट्राडे किया है या कोई भी ऑप्शन ट्रेडिंग की है, उसके अंदर अगर आपको प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है तो वो पेमेंट यहाँ पे यूटिलाइज के अंदर देखने को मिलता है। अगर आपको लॉस हुआ है तो आपका पेमेंट कट के दूसरे दिन है ना वो आपकी ट्रेडिंग बैलेंस के अंदर आ जाएगा। अगर आपको प्रॉफिट हुआ है वो भी दूसरे दिन आपका यूटिलाइज से निकल के आपका जो ट्रेडिंग बैलेंस है, ऐसे मैं बैक चलता हूँ, ट्रेडिंग बैलेंस ये रहा, ठीक है, यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। मतलब यहाँ पे आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आप सोच रहे हैं भाई आपका पैसा उड़ चुका है तो आपका एक रुपए भी यहाँ से नहीं उड़ेगा। दूसरे दिन आपका जो अकाउंट है उसके अंदर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा अगर आपका भी पेमेंट यहाँ पे यूटिलाइज हो चुका है। जैसे देखो मेरा हो गया है तो ये कल है ना मेरा यहाँ से निकल के मेरा जो ट्रेडिंग बैलेंस है उसके अंदर चला जाएगा। तो यहाँ पे आपको ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपको और भी कोई दिक्कत आती है तो मुझे आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इसके अलावा इनके कस्टमर केयर से आप बात कर सकते हैं। बस आज के लिए इतना ही।